नमस्कार मैं हूँ ग्याणिंद्र और आप देख रहे हैं स्वराज मेडिया नेटवर्प तमिलाडो से एक बड़ा ही दिल दहला देने वादा मंजर सामने हा रहा है एक पठाके फैक्टरी के विस्पोर्ट में चार श्रमिकों की मौत हो गई है बता दे कि यह पूरा घटना तमिलाडो के विरुद्ध नगर जिले के नांगल पूरम गाउं की है जहां कुछ श्रमिक पठाके फैक्टरी में काम कर रहे थे काम करने के दौरान अचानक फैक्टरी में विस्पोर्ट हुआ जिसकी वज़र से मौके पर ही तीन श्रमिक की मृत्यू हो गई और एक अन्य श्रमिक की मृत्यू अस्पताल ले जाते समय हो गई इस विस्पोर्ट की वज़े से इमारत पूरी तरह धराशाई हो गई और वहाँ पे मौजूद आठ लोग बूरी तरह से घायल हो गई घायलों को नजदिकी अस्पताल में भरती गराया गया है जहां उनका इलाज जारी है बताया यह जा रहा है कि पटाखा निर्मान इकाई में श्रमिको के काम पर आने के तुरंत बाद ही दुर घटना हो यह अभी तक पता नहीं चल पाया है कि विस्पोर्ट और उसके बाद आग लगने की घटना किस लपरवाही की वज़े से होई पुलिस ने प्तारंभीक जाच का हवाला देते हुए कहा है कि मौके पर मौजूद एक व्यक्ति द्वारा फैक्टरी की केमिकल स्टोर का दरवाजा खोलते ही विस्पोर्ट हो गया है इसके अलावा कोलकता से भी एक बड़ी घटना सामने आ रही है जहां एक केमिकल फैक्टरी में भीशन आग लग गई बता दे कि यह घटना नौवर्स के औसर पे घटित हुई यह घटना कोलकता के दमदब एरपोर्ट के कैखाली इलाके का है जहां एक केमिकल फैक्टरी में इतनी भीशन आग लग गई जिसके बाद करीब मशक्कत के बाद आग बर काबू पाया जा सकता बता दे कि यह घटना 11 बजे की है बताया यह जा रहा है कि जब केमिकल फैक्टरी में आग लगी उस समय केमिकल फैक्टरी में पेंट, थीनर और कुछ ज्यूलनसील प्रदार्थ रखे हुए थे जिसके कारण आग काफी तेजी से फैल गया इस हादसे में कनहाई कुमार संतारा नामक एक व्यक्ति की मृत्टी हो गई जिसके उम्र बावन वर्ष बताई जा रही है आग लगने की वज़े से इस फैक्टरी का एक बड़ा हिस्सा जलकर राख हो गया और आसपास के करखानों को भी भारी नुकसान पहुंचा वही इस हादसे में फैक्टरी के एक सुरक्षा कर्मी की भी जलकर मौत हो गई जिस तरह हम आई दिन देख रहे हैं इस तरह के हजारों हादसे हो रहे हैं एक छोटी सी लपरवाही एक बड़ी रूप ले लेती है इस संदर में आपके क्या विचार हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को जादा से जादा लाइक करें शेयर करें साथे चैनल को सबस्क्राइब करें